Hello everyone, welcome back to Let's Talk Let's Learn. National scholarship portal schools and colleges में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स को बहुत तरह की स्कॉलरशिप स्कीम्स में अप्लाई करने के लिए ऑनलाइन एक्सेस देता है। आज के वीडियो में हम Minority Scholarship Schemes की बात करेंगे, जो कि first to tenth, eleventh and twelfth and दूसरे कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ में टेक्निकल प्रोफेशनल कोर्सेज करने वाले स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप स्कीम्स में अप्लाई करने के लिए अनाउंस की जा चुकी है। इस स्कीम में अप्लाई करने के बाद कौन से benefits आपको होंगे, कौन इन स्कीम्स को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है, क्या क्राइटेरियाज हैं और साथ ही कौन से डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने की आपको ज़रूरत पड़ेगी, अपने स्कूल्स, इंस्टीट्यूट्स एंड कॉलेजेस में आपको वो सबमिट भी कराने होंगे। तो आइए वीडियो में इन सारी डिटेल्स को जानते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए और इसी तरह की यूज़फुल जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले बात करते हैं Pre-Matric Scholarship Schemes, जिसमें अप्लाई करने की last date फिफ्टींथ नवंबर 2021 है। इसमें एलिजिबल होने के लिए एप्लीकेंट फर्स्ट टू टेंथ क्लास में पढ़ने वाला स्टूडेंट हो, उसके लास्ट फाइनल एग्जाम्स में 50% मार्क्स उसने सिक्योर किए हों, फैमिली की एनुअल इनकम 1 लाख से ज़्यादा ना हो और वो minority community like Muslim, Sikh, Christian, Buddhist, Jains या पारसी कम्युनिटी को बिलोंग करने वाला हो। Benefits क्या होंगे? सिक्स टू टेंथ में पढ़ने वाले बच्चों के लिए एडमिशन फ़ी, चाहे आप हॉस्टल में पढ़ रहे हैं या डे स्कूल में हैं, दोनों के लिए ही 500 पर एनम, मतलब पूरे साल के लिए, जैसे आप 2021-22 के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो 500 रुपीज़ एक साल के लिए मिलेंगे। आफ्टर दैट जो ट्यूशन फ़ी है वो सिक्स टू टेंथ दोनों ही तरह की कैटेगरी के लिए, चाहे हॉस्टलर हैं या डे स्कॉलर हैं, थ्री फिफ्टी रुपीज़ पर मंथ और ये टेन मंथ्स के लिए दिए जाते हैं। तो इसे आप टेन से मल्टीप्लाई कर लीजिए, थर्टी फाइव हंड्रेड का अमाउंट इस फाइव हंड्रेड अमाउंट के साथ ही आएगा। इसके अलावा एक और अलाउंस भी दिया जाता है, मेंटेनेंस अलाउंस, और ये सारे अलाउंसेस टेन मंथ्स के लिए ही दिए जाते हैं एक ईयर में। ये फर्स्ट टू फिफ्थ के लिए हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ रहेगा और जो स्टूडेंट्स हॉस्टल में पढ़ते हैं उनके लिए, अ, सिक्स टू टेंथ के लिए वो सिक्स हंड्रेड पर मंथ रहेगा, यानी इसे भी टेन मंथ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये सिक्स थाउजेंड का अमाउंट हो जाएगा। और अगर आप हॉस्टल में हैं तो सिक्स हंड्रेड पर मंथ है, लेकिन अगर आप डे स्कूल में पढ़ रहे हैं तो सिक्स टू टेंथ के लिए ये अमाउंट हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ रहेगा। फाइन, तो इस तरह से आप अपना पूरे साल का स्कॉलरशिप अमाउंट कैलकुलेट कर सकते हैं कि अगर सपोज हम बात करते हैं सिक्स क्लास में पढ़ने वाले बच्चे के लिए, तो हंड्रेड को आप टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, ये अमाउंट आएगा थाउजेंड रुपीज़। फाइन, इस आप डे स्कूल में हैं और उसके अलावा ये थ्री फिफ्टी को अभी हमने टेन से मल्टीप्लाई किया था thirty five hundred and then five hundred admission fee. तो अगर हम कैलकुलेट करें तो यहाँ पर ये फाइव हंड्रेड प्लस थर्टी फाइव हंड्रेड साथ ही थाउजेंड, ये अमाउंट आपका हो जाएगा four thousand plus thousand, that is फाइव थाउज़ेंड का अमाउंट बच्चे के अकाउंट में इस साल अप्लाई करने पर ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। ये हम बात कर रहे थे सिक्स क्लास के स्टूडेंट के लिए। तो इसी तरह से आप किसी भी क्लास के हैं फ़र्स्ट टू टेंथ में तो आप अपना स्कॉलरशिप अमाउंट कैलकुलेट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहला डॉक्यूमेंट चाहिए डोमिसाइल सर्टिफिकेट। मींस जिस जिस स्टेट में आपका स्कूल है, अगर आपका डोमिसाइल स्टेट वही है तो तब तो कोई डोमिसाइल सर्टिफिकेट देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आप डोमिसाइल स्टेट ऑनलाइन अप्लाई करते समय सपोज़ करिए दिल्ली करते हैं और आपका जो स्कूल है वो भी दिल्ली में है तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं होगी। बट डोमिसाइल सर्टिफिकेट अगर यूपी है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट मीन जहाँ का आपका परमानेंट एड्रेस है, जहाँ पर आपके जिस तरह से एक होम टाउन हम उसे कह सकते हैं। अगर सपोज़ करिए कि वो यूपी है और जो स्कूल है वो आपका दिल्ली में है, तो फिर आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट दिल्ली में रहने का चाहिए होगा। आपका होम स्टेट, आपका परमानेंट एड्रेस यूपी का है, लेकिन आपका स्कूल दिल्ली का है, तो आपको दिल्ली में रहने का डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनवाना पड़ता है। उसके लिए तीन साल दिल्ली में रहने का सर्टिफिकेट चाहिए होता है, जैसे कि रेंट एग्रीमेंट हो सकता है, बिजली का बिल हो सकता है पेरेंट्स के नाम का। तो ये चीज़ें डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनवाने के लिए ज़रूरी होती हैं। और ये दिल्ली की कॉम्पिटेंट अथॉरिटीज़ यानी कि जैसे कि एसडीएम या deputy commissioner, sub divisional magistrate या डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस से ही ये सर्टिफिकेट इशू होता है। इसके लिए भी ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है। इसके साथ ही self certified community certificate student को देना होता है। जैसे कि अगर आप मुस्लिम कम्युनिटी के हैं तो मस्जिद से भी इस तरह का सर्टिफिकेट बन जाता है, क्रिश्चियन है तो चर्च से बन जाता है और उसे फिर पेरेंट्स सेल्फ सर्टिफाई करके दे सकते हैं, देते हैं, ऑनलाइन अपलोड करेंगे। इसके साथ ही लास्ट ईयर की मार्कशीट की कॉपी चाहिए होती है सेल्फ अटेस्टेड। यहाँ पर अगर बच्चा 18 ईयर से अबव है तो सेल्फ अटेस्टेड, उसी के साइन से काम चल जाता है। सपोज आप किसी कॉलेज में पढ़ते हैं या किसी इंस्टीट्यूट में हैं तो यूजुअली ऐसे बच्चे अबव 18 होते हैं, लेकिन अगर आप 18 से बिलो हैं, माइनर हैं, तो फिर पेरेंट्स उस चीज़ को अटेस्ट करेंगे। साथ ही आधार कार्ड का कॉपी चाहिए होगा। अगर आधार में अप्लाई कर रखा है, अभी आधार नंबर नहीं आया है, तो उसका ईआईडी या एनरोलमेंट। साथ ही इनकम सर्टिफिकेट भी आपको स्टेट की या यूनियन टेरिटरी की कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, जैसे मैंने अभी दिल्ली की बात की कि एसडीएम या डीसी के ऑफिस से ही वो बनता है, वो इनकम सर्टिफिकेट भी आपको अपलोड करना होगा और अपने इंस्टीट्यूट में सबमिट करना होगा। इसके अलावा आपको देना होता है प्रूफ ऑफ बैंक अकाउंट, बच्चे के नाम का हो अगर वो 18 से अबव है, और अगर माइनर है तो पेरेंट्स के साथ जो जॉइंट अकाउंट है, मदर या फादर के साथ। तो इन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत आपको पड़ेगी जब आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, आपको इन्हें अपलोड करने की ज़रूरत होगी और साथ ही अपने इंस्टीट्यूट्स में भी इनकी सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज सबमिट करनी होगी। अब करेंगे बात Post-Matric Scholarship की, या यानी कि जो इलेवन ट्वेल्थ या और हायर क्लासेस में पढ़ते हैं।
अब post matric scholarship for minorities 2021-22, इसके लिए जो डेडलाइन है वो थर्टीएथ नवंबर की है। और इसमें एलिजिबल कौन-कौन है, जो कि क्लास इलेवेंथ या ट्वेल्थ में पढ़ रहे हों, ग्रेजुएशन कर रहे हों, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हों, कोई भी technical, vocational, M Phil, P H D, किसी कोई भी इस तरह की हायर एजुकेशन कर रहे हों, वो सभी स्टूडेंट्स। साथ ही उनके भी अपने पिछले एग्ज़ाम्स में, पिछली क्लास में 50% मार्क्स एटलीस्ट उन्होंने सिक्योर किए हों, माइनॉरिटी कम्युनिटी के हों, ये सारी कैटेगरीज वही हैं जिनकी अभी हमने Pre-Matric में बात की थी। बट यहाँ एक कंडीशन चेंज हो जाती है कि जो एनुअल इनकम है पूरी फैमिली की, वो 2 लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। Pre-Matric में ये 1 लाख थी और Post-Matric के लिए, मतलब हायर क्लासेस में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स के लिए ये 2 लैक्स है। अब हम यहाँ जो बच्चों को बेनिफिट मिलेगा उसकी बात करते हैं। अब यहाँ जो Post-Matric में अप्लाई करते हैं उनके लिए स्कॉलरशिप का अमाउंट थोड़ा बढ़ जाता है। चाहे आप हॉस्टल में रहते हैं, हॉस्टल में रहकर पढ़ते हैं या डे स्कूल में हैं और इलेवेंथ या ट्वेल्थ क्लास के हैं, तो 7000 पर एनम यानी कि पर साल के हिसाब से इस साल अप्लाई कर रहे हैं तो इसी साल के लिए 7000 आपको मिलेंगे। साथ ही आपको और क्या बेनिफिट होगा, admission and tuition fee for technical and vocational courses of classes eleventh and twelfth. अभी जो हमने बात की थी एडमिशन फ़ी की, ट्यूशन फ़ी की, वो सात हज़ार रुपये नॉर्मल स्कूल्स में पढ़ने वाले बच्चों के लिए थे जो जनरल स्टडीज़ कर रहे हैं, जैसे कि जनरली हम स्कूल्स में जाकर के ह्यूमैनिटीज, साइंस या कॉमर्स की स्ट्रीम लेते हैं उन बच्चों के लिए। लेकिन अगर कोई टेक्निकल या वोकेशनल कोर्सेज कर रहे हैं, भले ही हॉस्टल में हैं या डे स्कूल में हैं, लेकिन टेक्निकल या वोकेशनल कोर्सेज में अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपके लिए ये अमाउंट 10,000 हो जाता है पूरे साल के लिए। इसके बाद जो अंडर ग्रेजुएट यानी कि ग्रेजुएशन कर रहे हैं या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, उनके लिए ये एडमिशन और ट्यूशन फ़ी का अमाउंट 3000 का रहता है। अब ये तो एडमिशन एंड ट्यूशन फ़ी की बात हुई जो तीन तरह की कैटेगरीज के बच्चों के लिए है। एक तो जनरल स्टडीज़ वाले बच्चे हैं, एक वोकेशनल कोर्सेज वाले हैं और एक हैं जो कॉलेजेस में ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं। इस सारे अमाउंट को आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से डिसाइड कर लीजिएगा। साथ ही 10 मंथ्स के लिए मेंटेनेंस अलाउंस मिलेगा इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में पढ़ने वाले बच्चों के लिए। अब भले ही वो जनरल स्कूल्स हैं या टेक्निकल कोर्सेज हैं और हॉस्टलर हैं, यहाँ एक कंडीशन है हॉस्टलर्स हैं तो 380 पर मंथ। अब इसको आप 10 से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो पूरे साल का जो स्कॉलरशिप का अमाउंट है वो एक साथ आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र होगा। लेकिन अगर आप ये डे स्कूल्स में हैं तो ये अमाउंट आपके लिए 230 पर मंथ है। फाइन, जो 380 है वो हॉस्टलर्स के लिए है, डे स्कूल वालों के लिए ये अमाउंट 230 पर मंथ है। तो इसे 10 से मल्टीप्लाई कर लेंगे 2300। और अभी हमने ऊपर बात की थी कि उनके लिए एडमिशन और ट्यूशन फ़ी 7000 है, तो 7000 प्लस 2300 ये अमाउंट बनेगा। ये आपका आ गया admission, tuition fee and maintenance allowance. अब हम दूसरी कैटेगरी के स्टूडेंट्स की बात करते हैं।
अब यहाँ पर जो बात की गई है मेंटेनेंस अलाउंस, वही डिफरेंट कैटेगरीज हैं। यहाँ है ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन करने वाले हॉस्टलर्स की, उनके लिए 570 पर मंथ है। जो हैं आपके डे स्कूल्स में लेकिन ग्रेजुएशन या अंडर ग्रेजुएशन कर रहे हैं, उनके लिए 300 पर मंथ है। फाइन, सारे कोर्सेज और इनको 10 मंथ से मल्टीप्लाई कर लेना आप, क्योंकि पूरे ईयर का अमाउंट एक साथ ट्रांसफ़र किया जाता है। और यहाँ पर बात की जा रही है और हायर स्टडीज़ की, जैसे कि एमफिल या पीएचडी कर रहे हैं लेकिन हॉस्टलर्स हैं तो 1200 पर मंथ। और अगर डे स्कूल्स में हैं, साथ ही यही वाले कोर्सेज हैं, पीएचडी है या एमफिल है, तो इनके लिए 550 है। यानी हॉस्टल में जो बच्चे स्टडी कर रहे होते हैं डेफिनेटली उन्हें ज़्यादा अमाउंट पे करना होता है अपने इंस्टीट्यूट्स में, तो उनके लिए स्कॉलरशिप का अमाउंट भी ज़्यादा है। अब हम बात करते हैं यही Post-Matric या जो हायर स्टडीज़ के लिए आ, करने वाले स्टूडेंट्स के लिए स्कॉलरशिप है, उनके लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है। डॉक्यूमेंट्स चाहिए, वही डोमिसाइल सर्टिफिकेट चाहिए। अगर आपका इंस्टीट्यूट अलग स्टेट में है और आपका परमानेंट एड्रेस अलग स्टेट का है तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है। स्टूडेंट की फ़ोटोग्राफ चाहिए। Pre-Matric के टाइम पे आई थिंक हम ये चीज़ मिस कर गए थे, स्टूडेंट की फ़ोटोग्राफ वहाँ भी ज़रूरत पड़ती है। और वही है माइनॉरिटी कम्युनिटी सर्टिफिकेट के लिए सेल्फ डिक्लेरेशन, और ज़्यादातर बच्चे यहाँ पर 18 अबव होते हैं, दैट्स वाई सेल्फ डिक्लेरेशन है। और माइनर होते हैं तो पेरेंट्स से करवाना पड़ता है। लास्ट ईयर की मार्कशीट है और जो आपका लास्ट ईयर आपने फ़ी पे की है उसकी फ़ी रिसिप्ट है, स्कैंड कॉपी है आधार एनरोलमेंट या आधार कार्ड की, इनकम सर्टिफिकेट है वही एसडीएम या डीसी से आपका इशू होना चाहिए, और साथ ही बैंक अकाउंट। वही है कि माइनर है तो पेरेंट्स के साथ ज्वाइंट होगा, अदरवाइज बच्चे के नेम में होगा। सो, इस तरह से National scholarship portal पर माइनॉरिटी स्टूडेंट्स अपनी स्कॉलरशिप स्कीम को अप्लाई करने से पहले ये सारे एलिजिबिलिटी criteria को ध्यान से पढ़ लें और उन्हें किस किस तरह के डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होगी वो चीज़ें अपने पास रेडी रखें एंड देन आप अप्लाई कीजिए। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आपको National scholarship portal पर जाकर के किस तरह से रजिस्टर करना है जब आप फ्रेश अप्लाई कर रहे हैं, यानी इससे पहले आपने कभी उसके लिए रजिस्टर नहीं किया है, आपके पास वहाँ पर लॉगिन करने के लिए डिटेल्स नहीं हैं, तो रजिस्ट्रेशन किस तरह से करना है, इस तरह की जानकारी के लिए मैं आपके साथ वीडियो शेयर करूँगी। So do subscribe the channel and share it with as many people as you can. मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार।